प्रेगनेंसी में महिलाओं की नाभि कई प्रकार की होती हैं। किसी महिला की नाभि जो है बाहर की तरफ निकली हुई होती है, वहीं किसी महिला की नाभि अंदर की तरफ दबी हुई होती है, चिपकी हुई, उभरी हुई, फैली हुई। ये सारा पेट का आकार जैसे जैसे निकलते जाता है, महिला की नाभि उस आकार में रहती जाती है, अपने आप को ढालती जाती है। तो हम ये समझ सकते हैं कि जैसे ही पेट का आकार बढ़ने लगता है, महिलाओं में भी नाभि के आकार में चेंजेस आने लगता है। यानी कि नॉर्मल लाइफ में जैसे आपकी नाभि रहती है, वैसा प्रेगनेंसी के तीसरे चरण में आपकी नाभि वैसे नहीं रहती है। नाभि का भी आकार जो है बढ़ता है। महिलाओं की नाभि का बाहर निकलना, अंदर जाना, नाभि के आकार में चेंज होना, इसका संकेत पिछले ज़माने के लोग ये लगाया करते थे कि नाभि से बेटा या बेटी होने का पता चलता है। यानी कि जिस महिला की नाभि बाहर की ओर निकली हुई है, यानी कि बड़ी है नाभि उनकी, बाहर की ओर निकली हुई है, प्रेगनेंसी के लास्ट ट्राइमेस्टर में उनकी नाभि बाहर की तरफ निकल गई है, उस महिला को ये अंदाज़ा लगाया जाता था कि होने वाला जो संतान है वो बेटा हो सकता है। वहीं अगर महिला की नाभि अंदर की ओर धसी हुई है, चिपकी हुई है, इस आकार की नाभि को ये अंदाज़ा लगाया जाता था कि उस महिला को बेटी होने के चांसेस ज़्यादा हैं या हो सकते हैं। तो इस बात में कितनी सच्चाई है, वैज्ञानिक तौर पे ये बातें सही हैं या गलत हैं, आज इस वीडियो में हम बता बात करने वाले हैं। तो देखिए, नाभि से कभी भी महिला के संतान होने का पता नहीं चलता है कि नाभि से आप ये अंदाज़ा लगाएंगी कि होने वाला जो संतान है वो बेटा होगा या बेटी होगा, ये नाभि से कभी भी पता नहीं चलता है। अपने आप जब महिला का पेट बाहर निकलने लगता है तो नाभि भी अपने आप आकार ले लेती है। किसी महिला का नाभि जो है वो बाहर की ओर रहता है तो किन्हीं महिला का नाभि अंदर की ओर सिमटा हुआ रहता है। नाभि एक ऐसी चीज़ है जो कि आपके बच्चे को आपसे जोड़ती है, एक मातृत्व का एहसास दिलाती है। बच्चा आपके नाभि के ज़रिए ही अपना भरण पोषण लेते रहता है, जिसे हम कहते हैं गर्भनाल। गर्भनाल में बच्चा आपकी नाभि से खुद के साथ जुड़ा रहता है। इस तरीके से नाभि एक इंपॉर्टेंट रोल जो है वो अदा करती है। लेकिन नाभि से कभी भी ये पता नहीं चलता है कि होने वाला संतान बेटा होगा या बेटी होगा। तो पिछले ज़माने से जो भी बातें चली आ रही हैं वो सिर्फ एक अफवाह है, एक अंधविश्वास है, जिस पे विश्वास करके आप कोई भी ऐसा कदम ना उठा ले कि फ्यूचर में आपको इसका भरपाई करना पड़े। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएं। धन्यवाद।